अश्लाम्लीकूम दोस्तो कैसे हैं आप सब। दोस्तो क्या आप जानते हैं कि कुल टाइन लफ्स कहां से आया है या पिर क्या आप दुनिया के महँगेतरीन आमकी कीमत जानते हैं। कुछ ऐसी ही चीजों के बारे में आज हम आपको बताएंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो क्या कभी हाथी को चोरी करते देखा है इस हाथी को देखें इसने पहले तो बस को रोका और फिर ड्राइवर की बगल में रखे केले चूराए र्राइवर ने भी डरते हुए जल्दी से केले आगे कर दिये और केले लेकर हाथी ने बस का रास्ता छोड़ दिया अब यहां देखें इस प्लेन का इंजन हवा में बंद हो गया और स्टार्ट नहीं हो रहा था तो पाइलिट ने रिस्क लेते हुए पंक्खा घुमाया और प्लेन के इंजन को दुबारा स्टार्ट करके चलाना शुरू कर दिया इस डोग को देखकर ऐसा लगता है कि यह कोई सरकस वाला डोग है बगर इतनी हाई वोल्टेज वाली तारों के उपर कितने खत्रे में है और यह यहां कैसे पहुँच गया दोस्तो कई बार आपने देखा होगा कि आपके पास बारिश हो रही है तो थोड़ी दूर बारिश नहीं हो रही होती मगर यहां बारिश सिर्फ कुछ जगा पर हो रही है बाकी हर तरफ कुछ भी नहीं यह कोई प्रैंक नहीं बलके हकीकत है आपने लोगों को भेड के बाल साफ करते देखा होगा मगर क्या कभी कवों को बारबर का काम करते देखा है यहां देख लें दुन्द से आपका अक्सर सामना हुआ होगा दुन्द में बस कुछ दूर तक ही नजर जाती है यहां भी काफी दुन्द है और एक प्लेन अचनक से नमुदार होता है और फिर दुन्द में गाईब हो जाता है ड्रोन कैमरा एक कमाल की चीज है इसके साथ कमाल के नजारे लिए जाते हैं जैसे एक farm की बेड़ों को देखें कैसे कितनी खूबसूरती और rules को follow करते हुए ये जा रही हैं और ज़रा इस snake game को भी देखें असल में ये इंसान हैं जो एक दूसरे से जूरे हैं और snake game का view दे रहे हैं अक्सर लोग डोग्स को बड़े शोक से पालते हैं और डोग के गले में पट्टा या चेंड डाली जाती है मगर इस डोग को पट्टे से नफरत थी तभी तो इसने पट्टे को खा लिया और बीमार हो गया और फिर डाक्टर्स ने इसके पेट से पट्टा निकाल लिया जरा देखें जिमनास्टिक एक पापुलर गेम है और ये काफी खतरनाग भी है कई बर खिलाड़ियों का बैलनस बिगर जाए तो उनको चोटे लग जाती है जैसे इस लड़की को देखें नीचे आते हुए गिर गई और मुव पर जबरदस्ट चोट लग गई ऐसा लगता है जैसे ये कोई खूबसूरत रोड है मगर ये पानी का तलाब है जिसको खेती के लिए या फिर मचलियों के लिए इस्तमाल किया जाता है अब जड़ा इस शीड़ी को देखें ये उपर से नीचे जा रही है अब फून को घुमाएं और फिर देखें अब आखें बंद करें और खोल कर देखें और फिर बताएं कि ये शीड़ी किस तरफ जा रही है यहां देखें इस आदमी को जो एक बर्ड को सहला रहा है जो लकडी पर बैठी है मगर जरा दूसरी तरफ से देखें एक और बर्ड जिसने अपने आप को छुपाया हुआ है जो भी देखेगा वो इसे लकडी ही समझेगा अब यहां फाइट देखें जो के टर्टल और ब्लोव फिश के दर्मियान हो रही है वैसे तो टर्टल बहुत सूस्त होते हैं लेकिन लड़ाई के मामले में इसकी तेज़ी देखें जेसी भी को आपने खुदाई करते देखा होगा मगर यह कई ओर काम भी कर सकता है जैसी यह जेसी भी कितनी बारिकी से तर्बूस को काट रहा है और यह जेसी भी इस बड़ी शिप को धका देकर पानी में दाखिल कर रहा है दोस्तो चाइना की सरकार ने अपने पहाड़ी लाकों में कई ऐसी चीज़े बनाई है जिनको देखकर टूरिस्ट काफी अट्रेक्ट होते हैं और यहां देखें यह आदमी एक रोप पर बगएर सेफटी के बाइक चला रहा है और नीचे लड़की लटक रही है और यह दोनों बगएर सेफटी यह हैं इस बर्ड का दिमाग देखें यह पत्तों के दर्मियान की डंडिया निकाल कर अपने पंकों में अकठा कर रही है और इनसे यह गोंसला बनाएगी दोस्तो एक ऐसा कीड़ा होता है जो मचली के गलफड़े से इसकी जबान में पहुँचता है और जबान को खाता है और फिर जबान की जगा ले लेता है और मचलिया इसको एडोप्ट कर लेती हैं क्योंकि इनको जबान की ज़्यादा जूरत नहीं होती वो अक्सर चीजों को निगल लेती है दोस्तो परल जी बिस्किट के रैपर पर बनी लड़की को तो आपने देखा होगा मगर आप नहीं जानते के ये लड़की कौन है असल में ये सिर्फ एक आर्ट है जिसे एक आर्टिस्ट ने अपने दिमाग से बनाया है ये मचवायरे जब सबंदर में जाल फैंकते हैं तो जाल में मुझूद मचलियों को खाने के लिए हजारों सील लाइन्स वहां आ जाते हैं और सारी मचलियां खा जाते हैं अक्सर लोग कार्ड्स की मदद से कई तरह की ट्रिक दिखाते हैं और ये लगका एक काड़ से माचिस की तीली को जला देता है और बुजहा भी देता है इस चाइनिज शेफ को देखें जो आँखें बंद करके सबजियां काड़ता है और कही तरह के डिजाइन भी बना देता है दोस्तों आम तो सबको पसंद है और हमारे मुलक में आम बहुत ज़्यदा मिकदार में उगाया जाता है और खाया भी जाता है वगर दुनिया का सबसे महगा आम जापान में पैदा किया जाता है जिसका नाम मिया जैकी मेंगो है इन्हें आउडर पर उगाया जाता है क्योंकि इनकी फार्मिंग बहुत मुश्किल है और अब तक कि इस नसल के आम की सबसे महंगी बोली एक पेर की 2,70,000 लगी है दोस्तों कि आपको पता है क्योरटाइन नाम का लफ़ कहां से आया तो आपको बता दें कि एक जबाने में प्लैग नाम की बिमारी आई और पूरी दुनिया में फैल गई और इटली में आने वाले मुसाफरों के जहाजों को 40 दिन समंदर के अंदर ही रखा जाता था ताकि जो भी बैक्टेरिया हो वो समंदर में ही खतम हो जाए और 40 दिनों को इटली की जबान में क्यरटाइन कहा जाता है और इसी तरह ये लवज हमारे तक आ पहुँचा मगरमच बहुत खतरनाक होते हैं मगर ज़रा इस आदमी को देखें जैसे ये मगरमच का बाप हो ये पहले एक्टिंग करता है फिर मगरमच को गोश्ट खिलाता है और फिर इस पर सवारी भी करता है और इसे देखने लोग दूर दूर से आते हैं अब इन दोनों को देखें यहां पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा है कि ये दोनों पानी के सारे खड़े हैं और एक तो पानी के प्रेशर की मदस्ते करतब भी दिखा रहा है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद देऊगी ऐसी इंफर्मेटिव और इंटरस्टिंग रोग देखते राने के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद दिये तो इसे लाइक कोमेंट और शेयर करना मत भूलें थैंक्स वर वाचिंग